तो hello and welcome to my channel R A trick में। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Meesho Par order return kaise kare, Meesho order cancel kaise kare. तो दोस्तों अगर आप भी किसी भी प्रोडक्ट को आप Meesho से ऑर्डर किए हैं और वो ऑर्डर आपका रिसीव हो चुका है, लेकिन किसी भी रीज़न से आप उस ऑर्डर को कैंसिल करना चाहते हैं, तो कैसे आप Meesho पर ऑर्डर को रिटर्न करेंगे या कैंसिल करेंगे, इस वीडियो में मैं आपको इसी का प्रोसेस बताऊंगा। तो दोस्तों Meesho पर ऑर्डर रिटर्न करने के लिए सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमें Meesho एप्लीकेशन को ओपन करना है। और Meesho ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हम देखेंगे राइट साइड में सबसे नीचे में, तो यहाँ पर हमारा प्रोफाइल आइकन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों सिंपल सा यहाँ पर हमें my order पर क्लिक करना है। और my order पर क्लिक करने के बाद दोस्तों जितना सारा प्रोडक्ट को हम Meesho ऐप से ऑर्डर किए रहेंगे वो all to all order history यहाँ पर हमें दिखाई देगा। तो दोस्तों जो भी ऑर्डर को हमें रिटर्न करना है यानी कि कैंसिल करना है तो उस ऑर्डर पर हम क्लिक करेंगे। तो फॉर एग्जांपल के लिए दोस्तों यहाँ पर मुझे इस ऑर्डर को रिटर्न करना है, तो इसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पर इस ऑर्डर पर क्लिक करता हूँ। और ऑर्डर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर हमें स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर हमें नीचे आना है। और नीचे आएंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमें सबसे नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा रिटर्न एक्सचेंज ऑर्डर। तो दोस्तों यहाँ पर हमें रिटर्न एक्सचेंज ऑर्डर इस पर हम क्लिक करेंगे। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आएगा, तो जिसके कारण हम अपना प्रोडक्ट को कैंसिल करना चाहते हैं तो वो रीज़न यहाँ पर हम चूज करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमें कोई सा भी एक रीज़न को चूज कर लेना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर एक रीज़न को चूज कर लेता हूँ, क्वालिटी इशू। आप यहाँ पर कोई सा भी एक रीज़न को चूज कर सकते हैं। रीज़न चूज करने में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। और रीज़न चूज करने के बाद दोस्तों फिर से यहाँ पर नीचे के साइड में देखेंगे तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलेगा what is the issue with quality. तो दोस्तों यहाँ पर हमें इस पर टिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, एक मिलेगा रिटर्न और दूसरा मिलेगा एक्सचेंज। तो दोस्तों अगर हम अपना प्रोडक्ट को रिटर्न करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम रिटर्न पर क्लिक करेंगे, या फिर हम अपना प्रोडक्ट को एक्सचेंज करना चाहते हैं। एक्सचेंज मतलब ये होता है दोस्तों कि आपका प्रोडक्ट रिटर्न हो जाएगा, लेकिन उसके बदले में कोई दूसरा प्रोडक्ट आपको फिर से देगा। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन को चूज करेंगे। तो दोस्तों मुझे इस ऑर्डर को रिटर्न करना है, तो इसके लिए यहाँ पर मैं फर्स्ट वाली पर टिक किया हूँ। और ऑप्शन चूज करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलेगा ऐड इमेज। तो दोस्तों यहाँ पर हमें प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। और प्लस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें कैमरे वाले आइकन पर क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों जो प्रोडक्ट हमारा डिलीवर हो चुका है उस प्रोडक्ट को यहाँ पर हम एक फ़ोटो ले लेंगे।
तो यहाँ पर दोस्तों मैं अपना प्रोडक्ट का यहाँ पर फ़ोटो ले लेता हूँ और फ़ोटो लेने के बाद यहाँ पर हम इस राइट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम सबमिट पर क्लिक करेंगे और सबमिट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों अगर हम ऑलरेडी कोई सा भी बैंक अकाउंट को Meesho ऐप पर ऐड किए रहेंगे तो वो बैंक अकाउंट यहाँ पर हमें दिखाई देगा। और दोस्तों अगर आपको Meesho ऐप पर बैंक अकाउंट ऐड करने नहीं आता है तो इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बनाया हूं और उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। तो यहां पर दोस्तों मैं ऑलरेडी बैंक अकाउंट को ऐड किया हूं। तो दोस्तों यहां पर मैं इस बैंक अकाउंट पर क्लिक करता हूं और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आ चुका है रिटर्न रिक्वेस्ट सबमिटेड। और यहाँ पर नीचे की तरफ देख सकते हैं यहाँ पर 186 will be transfer to your bank account within five hour of pickup. तो पाँच से छः घंटे के अंदर में मेरा अमाउंट यहाँ पर बैंक अकाउंट में रिफंड आ जाएगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम कंटिन्यू शॉपिंग पर क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से दोस्तों Meesho Par order return कर सकते हैं, Meesho ऑर्डर कैंसिल कर सकते हैं।